Dear student, we have to discuss about the integrated curriculum. हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात कर रहे हैं और इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर जो हमने डिस्कस किया है, जो हमारा फोकस है, वो है थ्योरी प्रैक्टिस गैप को मिनिमाइज़ करना। यानी जो बच्चा आज हमारे पास सीख रहा है वो प्रेजेंट की नीड को भी कैटर करे, फ्यूचर की भी नीड्स को कैटर करे। हमारे जो बिहेवियरल पार्ट हैं, यहाँ पे कम्युनिटी के अंदर जो है, जहाँ उसको डिफरेंस नज़र आता है, कल्चरली डाइवर्सिटी नज़र आती है, उसकी एक्सेप्टेबिलिटी भी बनानी है हमने। और फ्यूचर के अंदर जो सोसाइटी बन रही है और उस सोसाइटी के अंदर जो डेवलपमेंट प्रोसेस है उसकी सस्टेनेबिलिटी को भी हमने लेके चलना है और चारों डायमेंशन में लेके चलना है। उसका इकोनॉमिक फैक्टर भी लेके चलना है और उसके लिए हमें स्किल्स चाहिए। सोशल फैक्टर को लेके चलना है, उसके लिए हमें बिहेवियर चाहिए, बिहेवियर सस्टेनेबिलिटी चाहिए। टेक्नोलॉजी को लेके चलना है तो उसके लिए जो है हमारे पास जो चेंज आ रही है उस चेंज के मुताबिक हमें एक्सेप्टेबिलिटी चाहिए और हमारा जो लर्निंग प्रोसेस है उसकी लिंकेज चाहिए कि चलें आज से दस साल आन, बाद आने वाली जो चेंजेस, जो टेक्नोलॉजिकल चेंजेस होंगी, आज मैं नहीं सीख सकता लेकिन उसकी बेस तो बना सकता हूँ, उसकी बेस दे सकता हूँ। और इन्वायरमेंटल है। देखें ये हमारे पास चार डायमेंशंस हैं। इन चार डायमेंशंस में एक पार्ट हमारा करिकुलम का है जो हम पढ़ा रहे हैं, उसको हम इंटीग्रेट करना चाह रहे हैं प्रैक्टिस के साथ, कि दूसरा पार्ट जो है वो हमारा प्रैक्टिकल लाइफ है। प्रैक्टिकल लाइफ के बाद भी जब हम बात करते हैं तो फिर उसके दो पार्ट हैं, एक हमारा प्रेजेंट अलाइनमेंट है और एक हमारी फ्यूचर अलाइनमेंट है। प्रेजेंट अलाइनमेंट कि इस वक्त जो हमें चाहिए उसको इंटीग्रेट होना है। अगरचे कम्युनिटी के अंदर जो है ना, कम्युनिटी की वहाँ पे हमें सपोर्ट हासिल नहीं होगी तो हम ये चेंज लाने के बावजूद उसको सस्टेन नहीं कर पाएंगे। दूसरी तरफ फ्यूचर की जो नीड्स होंगी उसको हम अलाइन नहीं कर पाएंगे। इसके अंदर जो एक और बड़ा रोल है, टीचिंग टू द टेस्ट। अब देखें फॉर्मल एजुकेशन जो है उसके अंदर जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो है टेस्ट। अब बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जिसके अंदर जो सोशल लर्निंग हो रही होती है इसको हम टेस्ट नहीं कर सकते।
हम देखिए, मैं आपको एक उसकी एग्जांपल दूंगा। आपने एक लेसन पढ़ाया, उसका आप टेस्ट ले सकते हैं। बच्चे ने याद किया, आपने सुना, उसने सुना दिया। आपने कहा इसको एक्सप्लेन करो, उसने एक्सप्लेन भी कर दिया। आपने कहा इसको अप्लाई करो नॉलेज को, उसने अप्लाई भी कर दिया। आपने एनालिसिस करने को कहा, उसने कर दिया। इसका मतलब है टेस्ट के ज़रिए हम उसका कॉग्निटिव एस्पेक्ट जो है उसको चेक कर सकते हैं। दूसरा एस्पेक्ट जो है वो हमारा स्किल्स है। स्किल्स को भी हम टेस्ट के ज़रिए चेक कर सकते हैं कि आपने कोई प्रोजेक्ट दिया, आपने कोई चीज़ परफॉर्म करने के लिए दी, बच्चे ने परफॉर्म किया, परफॉर्म करके दिखाया, हमें मालूम हो गया कि ये पैरामीटर ठीक है। उसके एक आम सी मिसाल जो है ना मैं देना चाहूँगा। बच्चे थे, नौवीं दसवीं जमात में पढ़ते थे, बायोलॉजी आप पढ़ा रहे थे, आपने उनको ब्लड टेस्ट करना सिखा दिया कि जी ब्लड का ग्रुप कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। उन्होंने सीखा, आपने कहा जी ये खुर्दबीन मौजूद है, ये माइक्रोस्कोप है, इसके ऊपर चेक करो। उन्होंने उसको चेक किया, चेक करने के बाद आपको आपने उससे स्किल से रिलेटेड उनसे सवाल पूछा, वो उसने बता दिया। तीसरा पैरामीटर जो है वो हमारा है बिहेवियरल पार्ट। अब देखें, बिहेवियरल पार्ट को आप टेस्ट नहीं कर सकते, आप किसी को लेबल नहीं कर सकते, आप किसी को कह नहीं सकते कि जी ये बंदा जो है इसके अंदर जो सोशल पैराडाइम्स हैं, जो इसके एटीट्यूड्स हैं, जो वैल्यू सिस्टम है, वो कितने परसेंट ठीक है, कितने परसेंट गलत है, ये नहीं कर सकते। अब जो अब हम इंटरनेशनल पैरामीटर के अंदर बात करें तो हम एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो उसके अंदर इन डायरेक्शन के अंदर, स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन के अंदर जो है हम बहुत सी चीज़ों को तो कोलैबोरेट करके एनहांस कर सकते हैं। यानी हम डाइवर्स पैरामीटर के अंदर टेस्टिंग को अलाइन कर सकते हैं, स्किल्स को कर सकते हैं, मगर उसका जो बिहेवियरल पार्ट है उसको हम सिवाय एक्शन के, और वो एक्शन क्या होगा, वो इंटीग्रेट होगा सोसाइटी के साथ। वो जब सोसाइटी के साथ इंटरेक्ट करेगा तो उस इंटरएक्शन में हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। अदरवाइज क्लासरूम का जो आम मैकेनिज्म है, जो आम गोल्स हैं, जो आम टेस्ट लेने के पैरामीटर्स हैं, उससे हम उसको टेस्ट नहीं कर सकते।